हेलो एवरीवन, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Pariksha Plus पर। मैं हूं रमन मिश्रा। दोस्तों, जैसा कि टीम के द्वारा जो नया प्रोग्राम आपका चलाया गया है, जिसके अंतर्गत हमने बात किया था कि आपको हम जीएस के और जीएस प्लस के अलग अलग वीडियोज उपलब्ध करवाएंगे, उन्हीं के क्रम में आज मैं जीएस प्लस के क्रम में आपसे जो है पहली वीडियो के संदर्भ में बात करने के लिए आया हूं। यह वीडियो किस पर आधारित है, क्या क्या पॉइंट हम पढ़ेंगे, सारी चीजों को कवर करेंगे, उन्हीं सारे विषय वस्तुओं के बारे में मैं पहले आपसे चर्चा करूंगा, उसके बाद हम पढ़ाई अपनी शुरू करेंगे। दोस्तों, मैं जिस विषय के आपको शुरुआत किया हूं, इससे पहले भी मैंने बताया था कि हम भारतीय राजव्यवस्था को शुरू कर रहे हैं सबसे पहले, ठीक है। चूंकि ये इसका छोटा सा सिलेबस है और छोटे से सिलेबस को आपको पढ़ने में भी यह विषय बहुत ही रोचक होता है, क्योंकि राजनीति बचपन से लेकर आज तक, ठीक है, बाल जीवन घुट्टी हम पीते रहते हैं। कोई भी मुद्दा है, कहीं का भी लड़का है, राजनीति उसको आती है, कुछ ना जाने लेकिन राजनीति जानता है, ठीक है। तो भारतीय राजव्यवस्था एवं शासन के बारे में आज मैं आपसे चर्चा करूंगा। तो भारतीय राजव्यवस्था के अंतर्गत यानी राजव्यवस्था है क्या, ठीक, उसमें विश्व के अलग अलग हिस्सों में राजव्यवस्था के क्या क्या मानक हैं, पहले तो इस पर चर्चा मैं करूंगा विधिवत, क्योंकि यहां से आप जब पीसीएस जैसी परीक्षाओं में बैठोगे तो पीसीएस प्रीलिम्स में इस परीक्षा को लेकर के बहुत जो है क्वेश्चंस, इसमें लगभग 1 से 2 क्वेश्चन मिल जाता है। और सबसे बड़ी चीज है, मैंने जैसा देखा है, मैंने जैसा अनुभव किया है, लगभग बच्चों में मैंने देखा है कि ये चीज जरूर बनी रहती है कि प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट क्या है, FEDREL GOVERNMENT क्या है, ठीक है, यूनियन गवर्नमेंट क्या है, या फिर आपका जो एकात्मक शासन के लक्षण क्या होते हैं, इन्हीं सब में उलझे रहते हैं और वो उनमें बहुत सारी चीजें कंफ्यूजन बनी रह जाती। तो सबसे पहले राजव्यवस्था समझते हैं। राजव्यवस्था मैं आपको इतने अलग अलग परिदृश्य से बताऊंगा, जितने प्रकार बनते हैं विश्व में। प्राचीन भारत से लेकर मैं शुरू करूंगा, ठीक है, कि प्राचीन भारत में लोकतंत्र यानी गणतंत्र, ठीक है, गणतंत्र के क्या क्या उदाहरण होते थे, उन सारे पॉइंट्स पर मैं कवर कराऊंगा। साथ ही साथ जितने अलग अलग आधारों पर लोकतंत्र क्या होते हैं, अब यहां शासन के जितने प्रकार आपको विश्व में देखने को मिलते हैं कि कहां पर प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, कहां पर पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, कहां पर डायरेक्ट इलेक्शन होते हैं, कहां इनडायरेक्ट इलेक्शन होते हैं, कहां कितनी पार्टियां हैं, कहां पर साम्यवाद है, साम्यवाद को जो है किन किन देशों पर लागू किया गया, पार्टियों के आधार पर लोकतंत्र कितना है, उदार जो है नीतियों के आधार पर लोकतंत्र कितने प्रकार के होते हैं, यानी सब कुछ हम बहुत व्यापक से कवर करने जा रहे हैं। तो पूरी तरीके से कंसंट्रेट रहिएगा। मैं राजव्यवस्था से आपके सामने शुरुआत कर रहा हूं कि राजव्यवस्था में सबसे पहले आखिर राज्य को चलाने की जो व्यवस्था आई, तो इसमें सबसे पहले हमारे पास क्या होना चाहिए, कोई राज्य तो होना चाहिए। अब स्टेट नहीं होगा तो हम उसको चलाने की व्यवस्था कहां से सोचेंगे, शासन उसके लिए हम कहां से लाएंगे। तो सबसे पहले मैं शुरुआत कर रहा हूं कि कोई राज्य होता क्या है। तो चलिए शुरुआत करते हैं राज्य के बारे में।
चलिए तो हम शुरुआत करते हैं लेक्चर 1 की, जैसा कि मैंने बताया कि आज हम लोग बात करेंगे इंडियन पॉलिटी एंड गवर्नेंस के बारे में, यानी भारतीय राजव्यवस्था है क्या वास्तविक रूप में और शासन के तरीके क्या हैं, प्रकार क्या हैं, इन सभी पर आज हमें चर्चा करनी है। आज ये पहला लेक्चर है। जितने भी लोग देख रहे हैं, जो नए मित्रगण हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि डेली बेसिस पर आपको सारे वीडियोज मिलने हैं। चलिए मैं शुरुआत कर रहा हूं, आखिर राजव्यवस्था होती क्या है। सबसे पहला तो यह मुद्दा आता है। देखिए, राजव्यवस्था अगर हम देखें अपने यहाँ वैदिक काल से भी आप उठा लीजिए तो जितने भी राजा होते थे, ठीक है, वो राज्य को चलाने के लिए कोई एक पद्धति अपनाते थे, जिनसे कि आप उससे भी पहले चलो, जब मानव पैदा हुआ धीरे धीरे वो पहले अलग रहता था, परिवारों में रहने लगा, संयुक्त परिवार में रहने लगा, उसके बाद कबीलों का निर्माण किया। तो मानव ने कबीलों से सबसे पहले क्या किया, कबीलों का एक मुखिया चुना। वो मुखिया जो नियम बनाता था उन नियमों को सारे लोग उस कबीले के लोग मानते थे। यानी व्यवस्थाएं तब से चल रही हैं शासन चलाने के लिए, चाहे वह छोटा सा एक कबीला रहा हो, चाहे आज के दुनिया के बड़े बड़े लोकतंत्र रहे हों। अब राजव्यवस्था में सबसे जरूरी क्या चीज होती है, राजव्यवस्था का अर्थ जो होता है यानी राज्य को चलाने की जो व्यवस्था होती है, कोई भी राज्य है उसको किस आधार पर चलाया जाएगा, वहां के लोग राजा का कहना मानेंगे, वहां के लोग किसी एक ऐसे व्यक्तियों के समूह का कहना मानेंगे कि हमें ऐसे ऐसे रहना है, हमारे ये ये अधिकार हैं। ठीक है, तो सबसे जरूरी बात होती है राज्य व्यवस्था के लिए आपके कि राज्य व्यवस्था किसी राज्य की को चलाने के लिए लागू की जाती है। तो यहां पर अब हमें यह जानना आवश्यक है कि राज्य क्या है। स्टेट की डेफिनेशन जब आप इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ते हैं तो आर्टिकल 13 बताता है कि राज्य क्या है। लेकिन राज्य में सबसे बड़ी चीज अगर हम देखें, अगर आप राज्य व्यवस्था पढ़ना शुरू करते हो तो राज्य इससे जुड़ी सबसे प्राथमिक अवधारणा है। यानी अगर राज्य नहीं है तो हम राज्य व्यवस्था की कल्पना कर ही नहीं सकते। यानी सबसे प्राथमिक अवधारणा हमारी क्या है कि राज्य का होना जरूरी है। राज्य का अर्थ अब सारे लोग समझते हैं, जैसे जब आप वैश्विक परिप्रेक्ष्य में देखोगे तो वैश्विक परिप्रेक्ष्य में आपको ऐसा बोला जाता है कि इंडिया एक स्टेट है, तो वहां पर आपको यह नहीं समझना है कि इंडिया एक छोटा सा स्टेट कोई है आपका। ठीक है, राज्य का अर्थ कोई प्रांत ना होकर के किसी ना किसी समाज की राजनीतिक संरचना से भी होता है। ठीक है, अगर ऐसा बोला गया, मान लीजिए छोटे छोटे जो आपके एक राज्य के अंतर्गत बहुत सारे जिले होते हैं, जिले के अंतर्गत बहुत सारी आपकी तहसीलें होती हैं, तहसीलें के अंतर्गत बहुत सारे तालुके आते हैं, तो इन सभी पर देखें तो एक छोटा सा जो आपका तालुका हो गया होगा वो भी उसके अंतर्गत आने वाली समाज की राजनीतिक जो संरचना होगी वो राज्य के अर्थ के अंतर्गत आएगी। समझ गए? यह एक अमूर्त अवधारणा है, यानी जिसको हम कोई सकारात्मक रूप से ना देख पाए, हमारे सामने कोई चीज खड़ी व्यवस्था ना दिखे, अमूर्त अवधारणा उसे बोलते हैं। इसे भौतिक स्तर पर तो समझ सकते हैं लेकिन देखा नहीं जा सकता। अब आपको राज्य को देखना है तो अब आप राज्य में रहने वाले व्यक्तियों को देखेंगे, सभी को देखेंगे। अब आप कहें, मतलब फिगर दिमाग में बनाना चाहें कि राज्य ऐसा दिखता है, इसका हाथ पैर ऐसा, ऐसा कुछ नहीं होता है। देखिए अब यहां सबसे व्यापक चीज दूसरी की आती है, राज्य के तत्व क्या है। किसी भी राज्य में अनिवार्यता चार तत्व विद्यमान होते हैं। इस चीज को होना किसी भी राज्य के लिए बहुत जरूरी होता है। कोई भी राज्य है उसके लिए चार तत्वों का होना बहुत जरूरी है। उन तत्वों में कौन कौन सा आता है? उनमें सबसे बड़ी चीज जो आती है वह है कि अगर कोई राज्य है तो उस राज्य का एक जो है भूभाग होना चाहिए, निश्चित भूभाग होना चाहिए। निश्चित भूभाग का मतलब क्या कि एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र, जैसे अपने यहां उत्तर प्रदेश है तो उत्तर प्रदेश के बारे में हमें पता है कि इसका एक आकार जो है ऐसा है, या भारतीय भूभाग की परिकल्पना आपके दिमाग में बन जाती है कि भारतीय भूभाग हमारा ऐसा है, ठीक है। तो कोई भी आपका अगर राज्य है तो उस राज्य की एक निश्चित जो है भौगोलिक क्षेत्र होगा जिसमें उस राज्य की सरकार अपनी राजनीतिक क्रियाएं करती हो। जैसे भारत का संपूर्ण क्षेत्रफल भारत राज्य का भूभाग है, समझ गए। दूसरा जो है आवश्यक तत्व क्या आता है? दूसरा आवश्यक तत्व है जनसंख्या। राज्य के भूभाग पर निवास करने वाला ऐसा जन समुदाय होना चाहिए जो राजनीतिक व्यवस्था के अनुसार संचालित होता हो। यानी उस राज्य के भूभाग, जैसे हमने बात किया कि मान लीजिए कोई राज्य का विस्तारण क्षेत्र इतना है, अब इसमें रहने वाले जो आपके भी व्यक्ति हैं, लाख, 10 लाख, 1.25 लाख, ठीक है, जितने इसमें व्यक्ति हैं, इनमें जो रहने वाले जन समुदाय है उस जन समुदाय के बारे में हमें पता होना चाहिए कि हमारे राज्य में 1 लाख लोग रहते हैं। यह कब होगा? जब हमें जनगणना होगी या जनसंख्या के बारे में कोई ऐसा हमारे पास आधार होगा जिनके द्वारा हम उस अपने राज्य क्षेत्र के भीतर रहने वाले सारे निवासियों को जानेंगे। तो यानी जब कोई हम जनगणना करवाएंगे या व्यवस्था लाएंगे वो एक राजनैतिक व्यवस्था के अंग होगी, ठीक है। यदि जनसंख्या नहीं है तो राज्य का अस्तित्व निरर्थक है, ठीक है। अगर जनसंख्या नहीं है और फिर भी कोई अपने आप को राज्य घोषित करे तो वहां राज्य का अर्थ क्या? क्योंकि राज्य किसके लिए होते हैं? राज्य व्यक्ति के लिए होते हैं। जब व्यक्ति ही नहीं है फिर क्या? तीसरा पॉइंट सबसे जरूरी होता है राज्य के लिए सरकार का होना। सरकार एक या एक से अधिक व्यक्तियों का वह समूह है जो व्यवहारिक स्तर पर राजनीतिक शक्ति का प्रयोग करता हो। राज्य व सरकार में क्या अंतर है? यही अंतर है कि राज्य एक अमूर्त संरचना, यानी जिसको आप देख ना सको, मूर्त का मतलब मूर्ति, ठीक है, अमूर्त का मतलब जिसको आप देख नहीं सकते हैं, जबकि सरकार अपनी मूर्त व व्यवहारिक अभिव्यक्ति है। सरकार में आप समझते हो मंत्री परिषद है, मंत्री परिषद के साथ साथ प्रधानमंत्री हेड के तौर पर बैठा है, अन्य कैबिनेट मिनिस्टर हैं, अन्य सारे मिनिस्टर हैं, तो वहां सरकार एक मूर्त एवं व्यवहारिक अभिव्यक्ति है, लेकिन राज्य एक अमूर्त संरचना है, यानी जिसको हम कोई आकार नहीं दे सकते। तो राज्य में पहला अंग बहुत जरूरी है भूभाग, दूसरा अंग है जनसंख्या, तीसरा अंग है सरकार और चौथा अंग है संप्रभुता, ठीक है। संप्रभुता का आशय सॉवरेनिटी जिसको आप बोलते हैं। राज्य के पास अपनी राज्य के पास, उसकी सरकार के पास अपने भूभाग और जनसंख्या की सीमाओं के भीतर कोई निर्णय लेने की जो है, निर्णय करने की या निर्णय लेने की पूरी शक्ति होनी चाहिए। उसे किसी भी बाहरी व भीतरी दबाव में निर्णय करने के लिए बाध्य नहीं होना चाहिए। संप्रभुता का आशय यह होता है कि मैं अपने घर में बैठा हूं तो मैं अपने घर में अपने अनुसार जो चाहूं वो कर सकूं। ऐसा नहीं है कि आपको एक जो है बाहर से कोई व्यक्ति बोले कि आप अपने कमरे से उठ के बाहर नहीं जाएंगे, तो वहां पर आप क्या हैं, संप्रभु नहीं है। वहां प्रशासन जो है किसी ना किसी का चल रहा है। अब हो सकता है आंतरिक भी हो, बाहरी भी हो, चाहे जैसे हो, लेकिन राज्य के लिए जरूरी यह है कोई राज्य तभी कहलाएगा जब वह संप्रभु होगा। अगर संप्रभु नहीं है तो उसको राज्य की शक्ति के अंतर्गत नहीं रखा जा सकता। चलिए दूसरी तरफ बढ़ते हैं हम। राज्य के भूभाग के बारे में तो हमने सारी चीजें जान ली। अब राज्य व्यवस्था के अंग के अंतर्गत क्या क्या आते हैं, इन चीजों को समझना है। देखिए, किसी भी राज्य व्यवस्था या शासन व्यवस्था में मूलतः तीन चुनौतियां होती हैं। कौन कौन सी? सबसे पहली चीज आती है, अगर लोग निवास कर रहे, जन समुदाय रह रहा है, तो उस जन समुदाय पर हम नियंत्रण कैसे बनाएंगे। उस नियंत्रण को बनाने के लिए सबसे बड़ी चुनौती हमारे पास कानून बनाने की चुनौती। दूसरा क्या होता है, कानून के अनुसार शासन कार्य का संचालन करने की चुनौती। अगर कानून बना दिया गया कि रात के 10 बजे से कोई भी व्यक्ति बाहर नहीं निकलेगा, तो शासन कार्य का संचालन करने की भी चुनौती हमारे सामने आएगी। तीसरा क्या आता है कि व्यक्ति के आपसी विवादों का या व्यक्ति और सरकार के विवादों के समाधान के लिए कानून के अनुसार न्याय व्यवस्था संचालित जो है करने की चुनौती। अब तीन सबसे बड़ी चीज आती, एक तो कानून का निर्माण कैसे करेंगे इन सारे लोगों के लिए, सारे लोगों से पूछकर हम कानून बनाएंगे या सारे लोगों से के रिप्रेजेंटेटिव को हम लेकर कानून बनाएंगे। ठीक है, ये सब कुछ आपकी एनसीईआरटी जब आप पढ़ेंगे तो वहां पर भी आपको ये तमाम तार्किक चीजें मिलती हैं। चूंकि यह चैप्टर से लगातार आपका चाहे प्री रहा हो या अन्य एग्जाम रहा हो, वहां सवाल पूछे जाते हैं। और सबसे बड़ी चीज, आज मैंने बहुत सारी जगह पर ऐसा देखा है कि बच्चे इस पार्ट में बहुत ज्यादा कमजोर होते हैं, इसी वजह से मैंने ऐसा पॉइंट आप सभी के सामने उठाया है। चलिए ध्यान दीजिए सारे लोग आगे। अगर हम अब बात करते हैं कानून बनाने की चुनौती आएगी, ठीक है, उसके लिए शासन बैठा है। कानून के अनुसार शासन कार्य का संचालन करने की चुनौती आएगी तो प्रशासन बैठा है। अब शासन एवं प्रशासन का अगर इतना योगदान है तो अब हम समझते हैं कि शासन और प्रशासन है क्या। ठीक है, देखिए, देश को चलाने के लिए कुछ नीतियों का निर्माण किया जाता है। यह कार्य उन प्रमुख व्यक्तियों के द्वारा किया जाता है, इसे ही शासन कहते हैं। जैसे बहुत सारे लोग प्रश्न आपसे पूछते हैं कि आप देखते स्वयं से देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं कि किन्हीं किन्हीं गाड़ियों में उत्तर प्रदेश शासन लिखा रहता है, किन्हीं किन्हीं में उत्तर प्रदेश जो है प्रशासन या सिर्फ प्रशासन लिखा होता है। तो शासन और प्रशासन क्या अलग अलग चीजें हैं, इन्हीं को समझते हैं। यानी शासन वह है जो नीतियों का निर्माण करे, समझे? जो नीतियों का निर्माण करे वह शासन है, लेकिन जो नीतियां बन गई उनका सही से जनता तक जिन संस्थाओं के द्वारा पहुंचाया जाता है उसे प्रशासन कहते हैं। समझ गए? यानी शासन के द्वारा प्रशासन को दिशा निर्देश प्रदान किया जाता है। अब शासन यानी गवर्नेंस और प्रशासन यानी एडमिनिस्ट्रेशन में अंतर क्या है मुख्य रूप से, इसको समझते हैं। देखिए, शासन जो होता है ये किसी सरकार के गठन को उस देश का शासन कहा जाता है। अगर किसी देश में किसी सरकार का गठन हुआ तो यानी वहां पर शासन का गठन हुआ। प्रशासन क्या है? सरकार के द्वारा किए गए निर्णयों को लागू करना प्रशासन का कार्य है। सरकार ने अगर कहा कि लॉकडाउन की स्थिति चलेगी तो अब प्रशासन की जिम्मेदारी है कि इस लॉकडाउन को पूरी तरीके से पालन करवाना। समझ गए? दूसरा अंतर अगर मुख्य रूप से देखें, शासन किसी व्यक्ति विशिष्ट के द्वारा चलाया जाता है। जैसे इस समय मान लीजिए प्रधानमंत्री के हाथ में संपूर्ण शासन है। दूसरा क्या बोला, प्रशासन कई संस्थाओं का गठन होता है। पुलिस विभाग है, मेडिकल विभाग है, नगम जितने नगर निगम के सफाई कर्मचारी हैं, ठीक है, सब कुछ अलग अलग लगे, यानी कई संस्थाएं मिल करके फिर प्रशासन के अलग अलग अंगों के तौर पर कार्य कर शासन के द्वारा बनाई गई विधियों पर काम करते हैं। तीसरा क्या अंतर है, लोकतंत्र में शासन के व्यक्ति का चुनाव जनता के द्वारा किया जाता है। अगर लोकतंत्र है कोई इसी व्यक्ति जो है देश में डेमोक्रेसी है, तो वहां शासन का जो प्रमुख होगा, जैसे हमारे यहां प्रधानमंत्री है, तो उसका चुनाव जनता के द्वारा किया जाता है। प्रशासन में क्या है, शासन के लिए चुने गए व्यक्तियों को शक्ति प्रदान करने का कार्य प्रशासन के द्वारा किया जाता है। जैसे आपके आईएएस तबके के जितने अधिकारी हैं, पीसीएस तबके के जितने अधिकारी हैं, ठीक है, ये सभी मिलके, जैसे अब इस समय जिले में लॉकडाउन की सख्ती पालन करवाना है तो उसके लिए जिम्मेदारी किसकी है, जिले के आपके जिलाधिकारी की, ठीक है, उप जिलाधिकारी की, आपके जो है जिले के पुलिस बल के जो आपके सर्वोच्च अधिकारी हैं यानी सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस, उनकी, इन सभी की जिम्मेदारी है। तो शासन के लिए ये लोग कार्य करते हैं और कार्य जो होता है, ठीक है, शासन के लिए जो व्यक्ति चुने गए उन व्यक्तियों को शक्ति प्रदान करते हैं ये कार्य के माध्यम से अपने। समझ गए? अगला क्या खास अंतर है, शासन नीति का निर्धारण करता है, प्रशासन उस नीति का अनुकरण करता है या अनुसरण करता है। इसने नीतियां बना दी, यह उस नीति को पालन करवाने के लिए उसका अनुकरण करेगा। लोकतंत्र में शासन जनता के प्रति उत्तरदायी होता है और प्रशासन हमेशा शासन के प्रति उत्तरदायी होता है, किसी भी जनता के प्रति उत्तरदायी नहीं होता है। तो मुझे बिल्कुल उम्मीद है कि शासन और प्रशासन का जो यह संशय आप पर अभी तक बना था वो चीजें खत्म हो चुकी हैं। अब हम बात करते हैं कि देश को चलाने की जो हमने बात उठाई थी अभी कुछ देर पहले कि देश में सबसे बड़ी चुनौती होती है कानूनों का निर्माण, ठीक है। अब यहां पर बात करते हैं कानूनों का निर्माण जो व्यवस्था आती है यह विधायिका के अंतर्गत आती है। विधायिका, ठीक है, यानी विधि से संबंधित, विधि मतलब लॉ, कानून, ठीक है।
कानून जो बनाए, विधायिका का जो कार्य है मुख्य रूप से यह कानूनों का निर्माण करना है। अब यहां पर हम अगर वैश्विक जो है प्राचीन में भी देखें, देखिए कानून का निर्माण अपने यहां जैसे इस समय हम जो है पार्लियामेंट्री सिस्टम चल रहा, पार्लियामेंट्री से जस्ट ऊपर देखिए तो अंग्रेजों का सिस्टम था, अंग्रेजों से ऊपर देखिए तो अपने यहां मुस्लिमों का शासन था। मुस्लिमों में कई मुसलमान धर्म गुरुओं के हिसाब से उनके अपने शरीयत कानून थे, ठीक है, शरीयत के हिसाब से मुसलमानी जितने कानून थे उनके हिसाब से सारी चीजें चलती थी। उससे पहले अगर बात करें तो अपने यहाँ राजतंत्र पूरी रूप से था, जिनमें जो है हिंदुओं के शासक होते थे, अन्य होते थे, उनकी कार्यप्रणाली अलग होती थी, ठीक है। फिर हम वैदिक अगर उसमें पहुंचे तो वहां धर्म ग्रंथों के आधार पर सारी चीजें चलती थी। तो ये जो विधायिका है, विधायिका में कानून का निर्माण करना ही मुख्य कार्य होता है। अब राजतंत्र अगर प्रणाली है तो यह कार्य क्या होगा, विधायिका यानी कानून बनाने का जो कार्य होगा वह राजा के हाथ में होगा, यानी राजा की इच्छाओं को ही कानून का दर्जा मिलता है। जाहिर सी बात है भाई, राजा ने बोला फला व्यक्ति को मृत्युदंड दे दिया जाए या आज से राज्य के सारे निवासियों को, ठीक है, बाहर जाने की अनुमति नहीं है, तो वहां राजा ने बोला और वो क्या हो गया, एक कानून का निर्माण हो गया। यानी राजा की जो इच्छा रही वो कानून का दर्जा प्राप्त कर लेती थी। दूसरी चीज, जब हम राजतंत्र से ऊपर बढ़ते हैं, धर्मतंत्रीय जो शासन होते हैं, इस शासन प्रणाली में धर्म ग्रंथों को कानून माना जाता है तथा धर्म के सर्वोच्च पदाधिकारियों को ही कानून का व्याख्याकार माना जाता है। यानी जब धर्मगुरु शासन कर रहे हो कहीं पर तो वहां पर चीजें क्या बनेंगी, अगर धर्मतंत्रीय शासन है तो धर्म ग्रंथ जो हैं, जैसे मुसलमानों में हो गया शरीयत हो गया, शरिया कानून हो गया, हिंदू में मान लीजिए जैसे आपकी गीता हो गई, ठीक है, इनमें भी शासन चलाने से राजा से संबंधित तमाम ऐसे हैं, मनुस्मृति हो गई, बहुत सारी चीजें हैं, महाभारत हो गया, इनमें बहुत सारी चीजें के अंतर्गत आपके ऐसे कानून आते हैं, नियम आते हैं जिनमें शासन चलाने की व्यवस्थाओं का जिक्र किया गया है। अब धर्म के सर्वोच्च पदाधिकारियों को ही कानून का व्याख्याकार मान लिया जाता है, यानी वो अधिकारी, चाहे आप मान लीजिए कि कोई पंडित है, ठीक है, चाहे कोई मौलवी है, उसने जैसा बोल दिया, जैसा कह दिया, वैसा ही वो क्या हो गया, कानून हो गया। अगली चीज अगर बात करें आधुनिक काल की, आधुनिक काल में यह माना जाता है कि कानून का निर्माण जनता की इच्छा अनुसार होना चाहिए। छोटे देशों में जनता की इच्छा को सीधे तौर पर जाना जा सकता है, इसलिए कुछ देशों में प्रत्यक्ष लोकतंत्र है। जाहिर सी बात है भाई, जहां जनसंख्या थोड़ी है वहां हर व्यक्ति से जाना जा सकता है कि आपकी जो है इस कानून पर क्या राय है। लेकिन अब भारत जैसे देश में क्या लोकतंत्र में ऐसी हम संभावनाएं सोच सकते हैं कि हर व्यक्ति की इच्छा ले ले? कभी नहीं।
अब प्रत्यक्ष लोकतंत्र यहां बात उठा गई कि डायरेक्ट डेमोक्रेसी आखिर है क्या। अब देखिए डायरेक्ट डेमोक्रेसी के बारे में आगे आगे मैं अभी लोकतंत्र के सभी प्रकारों पर आपसे जो है चर्चा करूंगा कि लोकतंत्र कितने आधारों पर बनते हैं, लगभग 5 से 6 प्रकार, सभी प्रकार पर मैं आपसे विधिवत पर चर्चा करने जा रहा हूं। लेकिन यहां पर सबसे पहले डायरेक्ट इलेक्शन में देखें क्या चीजें रहती है। देखिए प्रत्यक्ष लोकतंत्र यानी, ठीक है, प्रत्यक्ष जो लोकतंत्र होते हैं ये निम्न 4 प्रकार से इनमें जनता का योगदान होता है। मान लीजिए बहुत छोटा सा देश है तो वहां पर अगर जो है कोई कानून को लाना है तो उसमें सबसे पहली चीज क्या होती है, परिप्रेक्षा, जिसको हम रेफरेंडम जो है बोलते हैं। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब होता है कि प्रस्तावित कानून जनता के समक्ष सीधे मतदान के लिए भेज दिया जाए, कि एक कानून बना और उसमें सभी की राय जानने के लिए, सभी लोगों से अपनी राय देने के लिए यह कहा गया कि आप लोग इतने दिनों के भीतर अपनी राय सारे लोग इस कानून पर दीजिए। तो इसको बोला जाता है परिप्रेक्षा यानी रेफरेंडम। दूसरी चीज क्या होती है, इनिशिएटिव यानी पहल। जनता कानून का प्रस्ताव विधायिका को भेजती है। जनता स्वयं कहती है कि हमारे लिए एक ऐसा कानून या देश के लिए ऐसा कानून बहुत जरूरी है, इस पर जो है विधायिका को किसी जो है एक कानून का निर्माण करना चाहिए, तो वहां जनता ही शुरुआत कर देती है। तीसरी चीज क्या होती है, प्रत्यावर्तन, रिकॉल जिसको बोलते हैं। रिकॉल का आशय क्या है कि जनता ने जिनको चुना उसके ऐसे प्रतिनिधि, ऐसे रिप्रेजेंटेटिव को कार्यकाल पूर्ण होने से पहले वापस बुला सकती है। डायरेक्ट जो आपके डेमोक्रेसीज हैं, प्रत्यक्ष लोकतंत्र जो हैं, उनकी एक ये भी सुविधा है। अगर आपने किसी व्यक्ति को चुन के भेजा और वो आपके अनुरूप कार्य नहीं कर रहा है तो उसको आप सीधा सीधा क्या कर सकते हैं, वापस बुला सकते हैं। तो रिकॉल का भी वहां सिस्टम होता है। चौथा क्या है, जनमत संग्रह, जिसको आप बोलते हैं प्लेबिसाइट। इसमें क्या मुख्य रूप से आती है, जनमत संग्रह क्यों कराया जाता है, दिमाग में चलनी चाहिए। विधायिका किसी महत्वपूर्ण मुद्दे पर जनमत संग्रह के माध्यम से जनता की राय जानती है, तत्पश्चात विधायन करती है यानी कानून बनाती है। तो सबसे पहले अगर मान लीजिए विधायिका को कोई कानून बनाना हुआ किसी मुद्दे पर, तो उस मुद्दे पर जनता से राय जानती है क्या इस पर कानून बनना चाहिए। जब जनता राय दे देती हाँ ये जरूरी है, तो वहां पर क्या करना करती है, वो कानून का निर्माण कर देती है। तो डायरेक्ट डेमोक्रेसी जहां पर है वहां चार तरीके की सुविधाएं वहां के नागरिकों को उपलब्ध होती हैं। अब हम क्या बात करते हैं, ये तो एक बहुत छोटे से जो है क्षेत्र के बारे में बात हो गई जहां डायरेक्ट डेमोक्रेसी हो सकती है। अब मान लीजिए भारत जैसे देश हैं, चीन जैसे देश हैं, जितने भी आपके बड़े भूभाग हैं, ठीक है, उन भूभागों में अधिक क्षेत्रफल के कारण सारी जनता की राय जानना व्यवहारिक नहीं, इसीलिए आजकल अधिकांश देशों में प्रतिनिधि लोकतंत्र के माध्यम से विधायिका का गठन किया जाता। प्रतिनिधि लोकतंत्र यानी हमने अपना जो है एक प्रतिनिधि भेज दिया संसद में कि वो जो कहेगा वही हमारी कहना है, ठीक। तो आज जितने भी आपको आजकल के जो है देश मिलेंगे उन सारी देशों में प्रतिनिधि लोकतंत्र की ही व्यवस्था मिलेगी।
अब प्रतिनिधि लोकतंत्र में क्या होगा? इसके अंतर्गत एक क्षेत्र विषय का जन समुदाय अपने एक प्रतिनिधि को चुनकर विधायिका में भेजेगा। वह सभी क्षेत्रों से चुनकर आए हुए प्रतिनिधि आपसी सहमत से कानूनों का निर्माण करते हैं। जैसे हम अपने क्षेत्र के जो है विधानसभा क्षेत्र के विधायक को चुनते हैं, लोकसभा के क्षेत्र जिसमें हम आते हैं वहां से सांसद को चुनते हैं। ये सारे लोग जाकर के हमारे लिए कानूनों का निर्माण करते हैं, ठीक है। और चूंकि ये सभी जो प्रतिनिधि हैं हमने चुनकर भेजा, जनता द्वारा चुने गए, इसी कार्यपालिकीय उद्देश्य के लिए चुने जाते हैं। ऐसा इसलिए मान लिया जाता है कि इनकी सहमत से निर्मित कानून वस्तुतः जनता की इच्छा के अनुसार ही बनाए गए हैं। समझे? यानी इन्होंने जो कानून बना दिया उसको हम ऐसा मान लेते हैं, ऐसा माना जाता है कि इन्होंने जो कहा वही जनता का कहना है। अब ध्यान दीजिए आगे, विधायिका आप जानते हैं अपने यहां भी प्रायः जो है दो सदनों से मिलकर बनती है। सामान्यतः जितनी जगह आपको विधायिका का जो है गठन मिलेगा, जहां जहां लेजिस्लेटिव जो है लेटिव होगी। अब ध्यान दीजिए, इसमें एक सदन जनता द्वारा सीधा चुना जाता है। जैसे अपने यहां जब हम लोकसभा की बात करते हैं और राज्यों में राज्य विधानसभाओं की, और उसकी कानूनों के निर्माण में प्रमुख भूमिका होती है। जिसको जनता चुनती है वही कानून का निर्माण भी ज्यादा से ज्यादा करती है। समझ गए ना? इसीलिए आप राज्यसभा की चर्चा बहुत कम सुनते हैं कि राज्यसभा ने कोई कानून बनाया, क्योंकि लोकसभा को ही मुख्य रूप से, क्योंकि यह जनता के द्वारा चुना गया सदन है, इस वजह से कानून निर्माण में सबसे प्रमुख भूमिका किसकी होती है? लोकसभा की होती है। दूसरे सदन की आवश्यकता मुख्यतः उन देशों में होती है जो संघात्मक ढांचे के अनुसार संगठित होते हैं। अब ऐसे देश जो है जहां पर संघात्मक ढांचा चल रहा है, वो देश क्या करते हैं, दूसरे सदन की वहां पर भी मुख्य रूप से आवश्यकता पड़ती है। संघात्मक ढांचे को सुरक्षित बनाए रखने के लिए दूसरे सदन में सभी प्रांतों के कुछ सदस्यों को लिया जाता। अपने यहां राज्यसभा देख लीजिए, राज्यसभा क्या है? राज्यसभा में सभी राज्यों के प्रतिनिधि शामिल होते हैं, लेकिन अपने यहां चूंकि हम संघात्मक ढांचे पर पूरी तरीके से नहीं हैं, इसीलिए हमें यह चीजें बहुत ज्यादा कंपलसरी नहीं करती हैं कि राज्यसभा को बराबर कानून बनाने का अधिकार मिले, जितनी लोकसभा बना रही उतनी ही राज्यसभा बनाए। समझे? अब आगे मैं बढ़ रहा हूं अगले पॉइंट पर। जैसे भारत में राज्यसभा है और अमेरिका में सीनेट है। अमेरिका में सीनेट का योगदान क्या है? वहां पर सीनेट का होना जरूरी है, ठीक है। अपने यहां राज्यसभा भी है, उसी आधार पर राज्यसभा कभी भंग ना होने वाली बनाई गई। इसमें सारे लोग क्या हैं? राज्यों के प्रतिनिधि, राज्यों से प्रतिनिधि चुन चुन के आते हैं। अधिकांश कानूनों के लिए इस सदन की सहमत भी आवश्यक होती है, जो यह सुनिश्चित करती है कि केंद्र सरकार राज्यों की शक्ति को छीन ना ले, ठीक है। इसीलिए जो कुछ ऐसे कानून हैं जो लोकसभा के द्वारा पारित किए गए हैं, उन पर राज्यसभा की भी सहमति होना आवश्यक होती है। समझ गए? इसीलिए दो आपके सदन बनाए जाते हैं।
अगला पॉइंट क्या बोला, भारतीय विधायिका संघात्मक ढांचे पर आधारित है। केंद्र व राज्य सरकारें संविधान के अनुसार अपने अपने क्षेत्रों के लिए विधान बनाती हैं। अगले पॉइंट में अगर देखें, केंद्रीय विधायिका द्विसदनीय है, अपने यहां जानते ही जानते हैं, और विधायिका के अंग एक अंग के रूप में राष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों के द्वारा विधेयकों पर अपनी जो है सहमत प्रदान करता है। अब दूसरे सबसे हम जरूरी, जैसे बात आई थी ना, वहां पॉइंट ये आया था कि जो कानून बन जाए उन कानूनों का पालन। तब अब हम बात करने जा रहे हैं कार्यपालिका पर, ठीक है, एग्जीक्यूटिव पर। अब सुनिए एग्जीक्यूटिव के बारे में क्या चीजें होती। देखिए अभी तक आप जितनी चीजों को पढ़ के आए हैं, यहां पर कुछ चीजें मैं उससे डिफरेंट लेकर चल रहा हूं, तो इन चीजों को आपको जानना बहुत जरूरी है, समझ गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसमें कार्यपालिका क्या है, एग्जीक्यूटिव किसके अंतर्गत है, क्या कार्य होता है, परिभाषा क्या है, बहुत अच्छे से यहां पर हम लोग जानेंगे। देखिए, विधायिका द्वारा जो निर्मित कानूनों के अनुसार शासन चलाने वाले अथवा कानूनों को लागू करने वाले अंग को एग्जीक्यूटिव कहते हैं, कार्यपालिका कहते हैं। समझ गए। प्राचीन काल की अगर मैं बात करूं आपसे तो विधायिका और कार्यपालिका में कोई भेद नहीं था, दोनों एक चीजें थी। जैसे राजतंत्र में राजा विधायिका का भी प्रमुख था तथा कार्यपालिका का भी प्रमुख था। लेकिन आधुनिक लोकतंत्र में अगर देखा जाए, आधुनिक लोकतंत्र और संविधानवाद के विकास के साथ साथ कार्यपालिका की संरचना में अनेक परिवर्तन आए हैं। आधुनिक काल की जो कार्यपालिका है इसको निम्न प्रकार से समझ सकते हैं। कैसे? आजकल कार्यपालिका क्या है, देखो आजकल कार्यपालिका के अगर हम विभेद को समझे तो एक हम बोल सकते हैं अस्थायी कार्यपालिका और एक को बोल सकते हैं अस्थायी। अस्थायी का मतलब कि कुछ दिन रहेगी, यानी 5 साल रहेगी फिर चली जाएगी। अस्थायी का मतलब कि इनकी जॉब जो आपकी लिमिट है 60 वर्ष, उस वर्ष तक लगातार बने रहेंगे। अस्थायी यानी टेम्परेरी के अंतर्गत पॉलिटिकल जितनी भी पार्टीज होती हैं, ठीक है, जैसे इस समय वर्तमान में सरकार चली गई लोकसभा में, ठीक है, आपके राज्यों में, ये सभी के सभी अस्थायी आपके एग्जीक्यूटिव के अंतर्गत आते हैं, अस्थायी कार्यपालिका के अंतर्गत। लेकिन नौकरशाही जो संस्थाएं हैं वो सभी की सभी आपकी अस्थायी कार्यपालिका है। अब राजनीतिक पार्टियों में अगर देखें, मान लीजिए वहां पर अध्यक्षतात्मक शासन है, संसदीय शासन है, बहुल है, दोहरी प्रणाली है, कुछ भी है, वो सभी अस्थायी जो है शासन के अंतर्गत, वो कार्यपालिका के अंतर्गत है। लेकिन आपका आईएएस अधिकारी है, आईपीएस अधिकारी है, आईएफएस है, आईआरएस है, ये सभी के सभी किसके अंतर्गत हैं? ये अस्थायी कार्यपालिका के अंतर्गत आपके आते हैं। समझ गए? जो लगातार हमेशा बने रहने हैं वो अस्थायी कार्यपालिका, लेकिन जो 5 साल के लिए आए उसके बाद चले जाने हैं वो अस्थायी कार्यपालिका के अंग माने जाते हैं। अब आपको यहां व्यापक रूप से समझ में आ गया होगा जो कंफ्यूजन लगातार बनी रहती है। अब हम बात करते हैं राजनैतिक कार्यपालिका की, ठीक, जो मैंने अभी बताया राजनैतिक कार्यपालिका यानी आपकी एक तरीके से क्या हो गई यहां पर जो जनता के द्वारा चुन के आ रहे हैं। देखिए ध्यान दीजिए इस पर, कह रहा कि यह कार्यपालिका के सर्वोच्च स्तर पर होती है जिसे जनता प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से निश्चित अवधि के लिए चुनती है। यानी 5 साल के लिए हमने अपने लोकसभा क्षेत्र से सांसदों को चुनकर भेज दिया, इनकी सरकार बनी, इन्हीं के नेतृत्व में प्रधानमंत्री जो है भी बना, तो यह चीजें क्या हो गई, ये राजनैतिक कार्यपालिका है आपकी। भारत में मंत्रिपरिषद व अमेरिका में राष्ट्रपति इसके उदाहरण हैं। अब अस्थायी कार्यपालिका के बारे में अगर हम बात करें, ठीक है, अस्थायी कार्यपालिका में क्या क्या चीजें आती है ध्यान दीजिए। इसमें उच्च अधिकारी शामिल होते हैं, उनका कार्यकाल किसी तरह के निर्वाचन पर निर्भर नहीं होता है अस्थायी कार्यपालिका में। यानी आपका आईएएस है तो क्या उसका निर्वाचन होता, वो तो प्रतियोगी परीक्षाओं के अंतर्गत आया। आईपीएस है वो भी प्रतियोगी परीक्षाओं के अंतर्गत आया है, तो इसका निर्वाचन नहीं होता है, ठीक है। ये परीक्षाओं के अंतर्गत एक लिमिट के अंतर्गत एक योग्यता के बल पर आते हैं। अस्थायी कार्यपालिका को राजनैतिक कार्यपालिका के निर्देशों के अनुरूप कार्य करना होता है। अपने अस्थायित्व के कारण अधिकारी तंत्र को प्रशासन के क्षेत्र में विशेष दक्षता हासिल होती है। इसीलिए जिन बिंदुओं पर राजनैतिक कार्यपालिका ऐसी दक्षता में वंचित होती है वहां अस्थायी कार्यपालिका उसकी सहायता करती है। अब राजनैतिक कार्यपालिका तो आप जानते ही जानते हैं, ठीक है। राजनैतिक कार्यपालिका जो कहेगी वह अस्थायी कार्यपालिका को करना पड़ता है, यानी नेता जो लोग कुछ बोलेंगे वो हमारे अधिकारियों को करना पड़ता है। क्योंकि ये अगर देखा जाए मुख्य रूप से मतलब राजनैतिक जो आपकी कार्यपालिका है उनमें प्रशासन के क्षेत्र में कोई भी योगदान नहीं होता है। वहां पर योगदान सबसे ज्यादा क्या होता है, अधिकारी तंत्र का होता है। इस वजह से क्या होती है, अस्थायी कार्यपालिका हमेशा राजनैतिक कार्यपालिका की सहायता करती है। आप देखते हैं सचिव होते हैं तमाम, ये सब क्या करते हैं, यही तो इनका कार्य है। अस्थायी कार्यपालिका का जो प्रमुख होगा वह भी अस्थायी का हेड यानी मंत्रिपरिषद का प्रमुख प्रधानमंत्री ही वास्तविक प्रमुख होता है, राष्ट्रपति अवास्तविक प्रमुख होता है अपने यहां। जो अस्थायी कार्यपालिका है इसका जो प्रमुख होगा, मेन होगा, मुखिया होगा, नेता होगा, वही क्या होता है, वास्तविक प्रमुख होता है देश का। समझ गए? अपने यहां जो राष्ट्रपति का पद है या अवास्तविक रूप से प्रमुख है, ठीक है। चलिए अस्थायी कार्यपालिका के बाद अब हम बात करते हैं अस्थायी कार्यपालिका के प्रकार पर, ठीक है। देखिए अगर अस्थायी कार्यपालिका के प्रकार, देखिए इससे प्रश्न लगातार लोक सेवा आयोग में भी आए हैं और अन्य परीक्षाओं में भी कभी कभार छोटा सा आपसे पूछ लिया जाता है, वहां कंफ्यूजन बन जाती है, तो इस पर ध्यान दीजिए। अगर अस्थायी कार्यपालिका के प्रकार के बारे में हम लोग बात करेंगे तो सबसे पहला प्रकार इसमें आता है जो है अध्यक्षात्मक यानी प्रेसिडेंशियल।
यह प्रणाली कहां पर विकसित है? अमेरिका में प्रचलित। जितनी भी चीजें आज तक आपने पढ़ी हैं जहां पर आपको कंफ्यूजन बना रहा है, सब कुछ आज आपके डाउट पूरे क्लियर होने जा रहे हैं, क्योंकि मैं इतनी चीजें आपको यहां बताऊंगा कि जिनको आपको समझते हुए चलना है धीरे धीरे और सारे पॉइंट आपको क्लियर कर देने हैं। यह प्रणाली अमेरिका में प्रचलित है, जहां जनता एक निर्वाचक, ठीक है, निर्वाचक गण के माध्यम से राजनैतिक कार्यपालिका के प्रमुख का चयन करती है। अपने अन्य जो है मंत्रियों का चयन राष्ट्रपति स्वयं करता है। जिसके जितने अन्य मंत्री होते हैं उनका चयन राष्ट्रपति स्वयं करेगा, जो विधायिका के सदस्य नहीं होते हैं। अब यहां यही जरूरी है, अपने यहां जो मंत्री होते हैं वो विधायिका के सदस्य होना जरूरी हो गया। 6 माह के भीतर उन्हें क्या होता है, किसी ना किसी सदन का हिस्सा होना जरूरी है। लेकिन वहां पर देखिए जो अध्यक्ष वाली प्रणाली है, अध्यक्षात्मक प्रणाली है, वहां पर राष्ट्रपति जिनको मंत्री बनाएगा वो विधायिका के सदस्य नहीं होते, समझे। राष्ट्रपति को कार्यपालिका के क्षेत्र में सभी शक्तियां प्राप्त होती हैं वहां पर अमेरिका जैसे देश में। अब हम बात करते हैं अपने देश के अंतर्गत जो संसदीय प्रणाली है, तो पहली आपने अध्यक्षात्मक प्रणाली को समझ लिया, दूसरी बात करते हैं संसदीय। यह प्रणाली भारत और इंग्लैंड जैसे देशों में है, ठीक है, इंग्लैंड में भी आपका संसद है और भारत में भी संसद है। इसके अंतर्गत विधायिका के सदस्यों में से ही राजनीतिक कार्यपालिका का चयन होता है। विधायिका में जिस दल के सदस्य बहुमत में होते हैं वही दल अपनी सरकार बनाती है। सरकार जो चलाने वाले सदस्य हैं उनको मंत्रिपरिषद बोलते हैं, ठीक है, उनका एक समूह होता है उसको मंत्रिपरिषद बोलते हैं, और मंत्रिपरिषद का जो प्रमुख होता है वह प्रधानमंत्री, यानी सरकार चलाने की पूरी जिम्मेदारी प्रधानमंत्री की होती है। और जो आपका अध्यक्षात्मक है वहां सब कुछ राष्ट्रपति की होती है। मंत्रिपरिषद सामूहिक उत्तरदायित्व के सिद्धांत पर कार्य करती है। राष्ट्रपति भारतीय कार्यपालिका का औपचारिक प्रमुख होता है। सामान्यतः वह सदैव मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार ही कार्य करेगा, ठीक है। एकदम यह मस्ट कर दिया गया है कि जो है जितनी भी चीजें होती हैं, कुछ एक मुद्दों को जहां पर विवेकाधीन शक्तियां राष्ट्रपति की आती है उसको छोड़कर बाकी यानी सभी में मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार ही इसको कार्य करना पड़ता है। किसको? राष्ट्रपति को अपने यहां। अब हम बात करते हैं तीसरी जो प्रणाली है, अगर मान लो दोहरी प्रणाली कहीं पर है, यह है क्या? दोहरी प्रणाली का मतलब क्या हो? अभी तो हमने पढ़ा या तो राष्ट्रपति जिम्मेदार है या फिर प्रधानमंत्री जिम्मेदार है। दोहरी प्रणाली में चीज आती है कि कुछ शक्तियां राष्ट्रपति के पास व कुछ शक्तियां प्रधानमंत्री के पास हो, ऐसी प्रणाली भी चल रही है। अब यह एक विशेष प्रणाली है जो फ्रांस जैसे कुछ देशों में प्रचलित है। कार्यपालिका की शक्तियां पीएम व राष्ट्रपति में निहित होती हैं, ठीक है, जो कार्यपालिका शक्ति है उसमें पीएम भी नहीं, पीएम को भी मिली है और राष्ट्रपति को भी मिली है। राष्ट्रपति के चुनाव अमेरिका के राष्ट्रपति की तरह ही होता है और प्रधानमंत्री का चयन भारतीय यानी ब्रिटिश प्रणाली पर ही होता है, जैसे अपने यहां किया जाता है वैसे होता है। लेकिन राष्ट्रपति का जो चयन होना है वह चयन कहां से, जैसे अमेरिका के राष्ट्रपति के चुनाव को लेकर होता है वैसे होना है। तो समझ गए, दोहरी प्रणाली जहां पीएम को भी मिला है और आपके प्रेसिडेंट को भी मिला हुई है पावर।
चौथी की बात करें अगर बहुल अस्थायी के हम बारे में पढ़ रहे हैं, तो बहुल आखिर कार्यपालिका अस्थायी कार्यपालिका क्या है? यह प्रणाली स्विट्जरलैंड में आपकी चल रही है वर्तमान में, ठीक है। इसमें राजनैतिक कार्यपालिका के सभी सदस्य बराबर शक्तियां रखते हैं, ठीक है। राजनैतिक कार्यपालिका के सभी सदस्य को बराबर शक्तियां हैं। सर्वोच्च अधिकारी का पद जो होता है वह नाम मात्र, भाई जब सब बराबर सदस्य शक्तियां रख रहे हैं तो सर्वोच्च अधिकारी इनमें से किसको बोलोगे? किसी को नहीं। सर्वोच्च अधिकारी प्रतिवर्ष सदस्यों में से बदलकर बनता रहता कि इस साल हम बन गए, अगले साल तुम बन जाना, ठीक है, इस हिसाब से, क्योंकि सभी लोग बराबर शक्तियां रखते हैं। अब बात होती है, वहां पर मैंने तीसरा पॉइंट उठाया था राजव्यवस्था के उसमें कि तीसरी चीज होती है अगर व्यक्ति मान लीजिए सरकार के खिलाफ ही लड़ गया तो वहां पर उस चीज को कैसे हम अलग करेंगे, कैसी चीजें लाएंगे, तो उसके लिए व्यवस्था जो बनाई गई किसी भी राज व्यवस्था में वह न्यायपालिका रही, ठीक है। न्यायपालिका शासन का तीसरा अंग के अंतर्गत है। पहली आपकी जो है विधायिका हो गई, दूसरी कार्यपालिका, तीसरी आपकी न्यायपालिका। ये जो व्याख्याएं हैं स्वतः कानून का दर्जा प्राप्त कर लेती, जिन्हें न्यायाधीश निर्मित कानून यानी जज मेड लॉज या निर्णय कानून, जिनको केस लॉज कहा जाता है, समझ गए। अगर जज ने किसी फैसले पर कोई अपने व्याख्यान दिए, ठीक है, किसी बात पर चर्चा की, तो वो अपने आप कानून बन जाता है, समझ गए। ये जुडिशरी की पावर है। जुडिशरी की पावर क्या है? अगर उसने कोई निर्णय दे दिया तो वो अपने आप कानून बन जाएगा, समझ गए। इनको जज मेड लॉज बोलते हैं या केस लॉज बोलते हैं, समझ गए। अगली चीज देखिए, वर्तमान समय में इन्हें कानूनों की एक पृथक शाखा के रूप में महत्व दिया जाता है। उच्च स्तर के न्यायालयों द्वारा दिए गए निर्णय निचली अदालतों के लिए पूर्व निर्णय कहलाते हैं। यानी वहां पर जिरे में भी यह बात कही जाती है कि पूर्व निर्णय में ऐसा कहा गया था, तथा इसके बाद के किसी भी मामले में उस पूर्व निर्णय को आधार बनाना आवश्यक होता है कि अगर किसी फैसले पर उच्चतम न्यायालय ने कोई चीज कह दी है तो वहां पर क्या जरूरी होगा, वहां जरूरी यह होगा कि आपका उस फैसले को देखते हुए अगले निर्णय को सुनाया जाए। शासन का स्वरूप तथा संविधान का प्रकार न्यायपालिका की शक्तियों को निर्धारित करते हैं। वहां पर एकात्मक शासन प्रणाली में न्यायपालिका कमजोर होती है तथा संसद की शक्ति बहुत अधिक होती है। जैसे ब्रिटेन में न्यायपालिका कमजोर है लेकिन वहां संसद की पावर बहुत ज्यादा है क्योंकि वहां एकात्मक शासन है। वहीं जब हम बात करते हैं संघात्मक शासन प्रणाली की, तो जो संघात्मक शासन प्रणाली होगी इसमें न्यायपालिका को केंद्र और प्रांतों के बीच उत्पन्न होने वाले विवादों का समुचित समाधान करने के लिए यह शक्ति दी जाती। अपने यहां है तो क्या हम संघात्मक शासन में है? नहीं। वह केंद्रीय विधायिका द्वारा निर्मित कुछ कानूनों के इस आधार पर अवैध घोषित कर सकती है कि वह संघात्मक प्रणाली या संविधान की मूल भावना के अनुरूप नहीं है। अपने यहां यह अधिकार दिया गया लेकिन फिर भी हम संघात्मक नहीं है।
अमेरिका और भारत के उच्चतम न्यायालय को यह शक्ति प्राप्त है, अतः वह अत्यंत शक्तिशाली है। अमेरिका का भी न्यायालय आपका अत्यंत शक्तिशाली है और भारत का भी न्यायालय अत्यंत शक्तिशाली है। समझ गए? तो इन सारी चीजों के बारे में हमने चर्चा कर ली। अब हम बात करेंगे संविधान के प्रकार की।